Hello and welcome to the management classes. आज इस वीडियो में हम लोग Externalities को डिस्कस करेंगे। हम इस वीडियो में बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम सिर्फ कोशिश करेंगे कि हम एक्सटर्नैलिटी क्या है, Positive Externality क्या होती है, Negative Externalities, इसके कंसेप्ट को क्लियर कर लें, हम जान जाएं कि बेसिकली ये होता क्या है। देखिए, मार्केट को जनरली हम लोग इक्विलिब्रियम मानकर चलते हैं। हमेशा हर गवर्नमेंट हर कंट्री में कोशिश करती है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो इक्विलिब्रियम पर रहे, और उसकी जो हाईएस्ट कंडीशन होती है वो होती है पैरेटो ऑप्टिमैलिटी, यानी जहां पर हम ये मान के चलते हैं कि हमारी सारी रिसोर्सेज पूरी तरह से डिप्लॉयड है, पूरी तरह से, यानी उस हद तक सारी रिसोर्सेज एम्प्लॉयड हैं कि अगर किसी एक को फायदा होना है तो किसी दूसरे को नुकसान होकर ही उसको फायदा होगा। ये एक कंडीशन है कि हमारी मार्केट इक्विलिब्रियम पर है। लेकिन जब कभी इस इक्विलिब्रियम से मार्केट डेविएट कर जाए, हट जाए, यानी ये हालात ना रहे इस लेवल के इक्विलिब्रियम के, ये जो भी इक्विलिब्रियम है जहां हमारी aggregate, uh, demand equal to aggregate supply होती है, अगर वो ना रहे तो उस कंडीशन को हम लोग Market Failure कहते हैं, या उसको हम डिसइक्विलिब्रियम कहते हैं इन दी मार्केट। ये कंडीशन जब फे-, Market Failure होता है तो इसके कई रीजंस होते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में हमने उन रीजंस को, आ, आ, डिस्क्राइब, डिस्क्राइब नहीं किया, बल्कि सिर्फ मेंशन किया है। उसी में एक एक्सटर्नैलिटी हमने बात की थी कि एक एक्सटर्नैलिटी होती है। यहां हम सिर्फ एक्सटर्नैलिटी को ही डिस्कस करेंगे। देखिए, एक्सटर्नैलिटी बेसिकली कहते किसे हैं? डेफिनेशन अगर बात करें तो an externality is any activity for which an individual firm और कंज्यूमर, इंडिविजुअल फर्म कह लीजिए जो इफेक्ट कर रहा है, और consumer does not take account of all the associated cost and benefit. कोई इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हुआ, उसके अंदर कॉस्ट एंड बेनिफिट एसोसिएटेड है, लेकिन ये कॉस्ट एंड बेनिफिट किसी उस बॉडी को जाकर पहुंच रहा है, वो या तो, आ, आ, इंडिविजुअल फर्म हो या कोई कंज्यूमर हो, कुछ भी हो, उसको जाकर पहुंच रहा है वो जो कि इस ट्रांजैक्शन से एसोसिएटेड था ही नहीं, उसको हम एक्सटर्नैलिटी कहते हैं। ठीक है, दूसरी बात, एक्सटर्नैलिटी को हम लोग स्पिल ओवर्स भी कहते हैं। स्पिल ओवर्स, एक्सटर्नैलिटी को हम लोग स्पिल ओवर भी कहते हैं। ये बेसिकली एक involuntary imposition of cost and benefit होता है। इनवॉलेंट्री इंपोजिशन कैसे हो गया कि मैं तो ट्रांजैक्शन पे था ही नहीं, अगर मैं ट्रांजैक्शन खुद कर रहा हूं तो ये वॉलेंट्री होगा ना, ये तो टोटली इनवॉलेंट्री है क्योंकि मैं उस ट्रांजैक्शन में मौजूद ही नहीं था, मैंने वो ट्रांजैक्शन किया ही नहीं, लेकिन उसका कॉस्ट या बेनिफिट मेरे ऊपर आ गया। देखिए होता क्या है ये वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री वाला मैं समझाऊं। वॉलेंट्री अगर आप ट्रांजैक्शन की बात करें तो जाहिर है आप मान लीजिए कि एक कोई व्यक्ति है जो आ, चिकन फ्राई करके बेचता है, चिकन को फ्राई करता है और बेचता है, ठीक है, तो वो चिकन खरीदेगा कहां से? जिससे वो चिकन खरीदेगा उसको पूरी वैल्यू देगा। वॉलेंट्री ट्रांजैक्शन हो गया। यानी मार्केट के अंदर वॉलेंट्री ट्रांजैक्शन कब होता है? जब एक्सचेंज गुड्स और सर्विसेज हो फॉर मनी, पैसे के लिए हम चेंज एक्सचेंज करें और ट्रांजैक्शन कर लें, तो ये एक इनवॉलेंट्री ट्रांजैक्शन हो गया। दूसरा एग्जांपल ले लीजिए, आप बाल कटाने के लिए गए, आपने बाल कटाए, फिर उस बाल के अंदर काटने में उसका टाइम लगा, उसकी स्किल लगी और उसका रेंट वो आपने पे कर दिया, वॉलेंट्री ट्रांजैक्शन हो गया ये। लेकिन कुछ इंटरेक्शंस ऐसे होते हैं जो आउटसाइड मार्केट होते हैं। आउटसाइड मार्केट का मतलब जो फर्स्ट एंड सेकंड पर्सन है वो दोनों तो मार्केट के अंदर आ गए क्योंकि वो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, उसका असर तीसरे पर पड़ रहा है। यानी कुछ ऐसे इंटरेक्शंस हो जाते हैं जो आउटसाइड मार्केट होते हैं। जैसे एग्जांपल लीजिए, मैं एग्जांपल दूं आपको। कुछ लोगों का घर एयरपोर्ट के करीब होता है, है ना। अब जब जहाज टेक ऑफ करता है या लैंडिंग करता है तो बहुत तेज आवाज होती है, बहुत शोर होता है उसका, वो उस शोर को हमेशा सुनते हैं और जाहिर परेशान होते होंगे। लेकिन कभी आपने देखा किसी टिकट में, जब आप टिकट खरीद रहे हैं जहाज का, कि ये टिकट है, ये टैक्स है और ये उसकी कॉस्ट है जो यहां के रहने वाले बेयर कर रहे हैं। एक एक आदमी को कान में प्रॉब्लम हो गई इस आवाज की वजह से, वो डॉक्टर के गया, उसने पे किया, क्या वो इधर जो टिकट खरीदने बेचने में क्या इंक्लूड हो रहा है? नहीं हो रहा वो, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि ट्रांजैक्शन तो चल रहा है एयरपोर्ट पे, पैसेंजर ने खरीदा, एयरलाइंस ने बेचा, लेकिन इफेक्ट हो रहा है थर्ड पार्टी पे, उसके आसपास रहने वालों पे, है ना। इसको इसको बेसिकली हम लोग Externalities कहते हैं। दूसरा एग्जांपल ले लीजिए कि कोई फर्म है, फार्मास्यूटिकल फर्म है, कोई दवा बनाने के लिए वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है, उसने बहुत रिसर्च की और रिसर्च करने के बाद उसने एक दवा बनाई। अब वो दवा का फायदा, उस दवा के बिकने का फायदा खाली इस फर्म को तो नहीं होता, वो अलग बात है कि उन्होंने पेटेंट रजिस्टर किया कुछ साल के लिए और फिर उसके बाद वो पेटेंट एक्सपायर हो गया, फिर दूसरे ले गए, वो अलग, उस मसले में हम नहीं जा रहे हैं। बेसिकली वो दवा पूरी दुनिया में चलती है, पूरी दुनिया उस दवा से फायदा उठाती है, ठीक है। लेकिन बेसिकली वो जो पूरी दुनिया फायदा उठा रही है उसका क्या किसी प्राइस या कॉस्ट या कोई चीज आकर इसके उसमें अकाउंट में आ रही है जिस कंपनी ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट की थी? नहीं, खत्म हो गया, उसका पेटेंट एक्सपायर हो गया, खत्म हो गया, पूरी दुनिया उससे फायदा उठा रही है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देखिए कि जब दो पार्टीज के बीच में ट्रांजैक्शन हो और उसका असर थर्ड पार्टी पर हो, चाहे उसे लॉस हो या बेनिफिट हो, उसको हम Externalities कहते हैं। यानी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन तो हुआ लेकिन इकोनॉमिक पेमेंट नहीं हुई, वो जो असर हुआ, जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि वो जो लोग एयरपोर्ट के पास हैं उनकी प्रॉब्लम का सॉल्व सॉल्यूशन यहां थोड़ी हो रहा है, लेकिन उन पर असर पड़ रहा है, कॉस्ट है, लेकिन किसी ट्रांजैक्शन में वो कॉस्ट इंक्लूड नहीं है। ये कहलाती है Externalities. सिंपल रखिए कि यह थर्ड पार्टी बार बार यूज किया जा रहा है, फर्स्ट पार्टी जो बेच रही है, सेकंड पार्टी जो खरीद रही है, इन दोनों के बीच में इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हुआ, लेकिन इस ट्रांजैक्शन का असर अच्छा या बुरा एक तीसरे पर पड़ा जो थर्ड पार्टी होती है। यानी जब इन दोनों के ट्रांजैक्शन का असर तीसरे पर पड़ेगा तो उसको हम Externalities कहते हैं। ठीक है, अब ये Externalities जनरली दो तरह की होती है, एक होती है negative Externality, negative Externality और एक होती है Positive Externality. देखिए ये वर्ड अपने आप आपको बता देंगे कि ये क्या है कि जब Externalities का फायदा किसी थर्ड पार्टी को नुकसान हो रहा हो, जैसे मैंने एयरपोर्ट का एग्जांपल दिया, वहां नुकसान है तो Negative Externality हो गई। और जब किसी ट्रांजैक्शन का किसी थर्ड पार्टी को फायदा हो रहा हो तो वो Positive Externality होगी। जैसे मैंने रिसर्च एंड डेवलपमेंट का एग्जांपल दिया था, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंदर पूरी दुनिया को फायदा हो रहा है उस रिसर्च से, तो ये आ, आ, आ पॉजिटिव हो गई। Negative Externality को बेसिकली कहा जाता है कि the cost that is suffered by a third party in an economic transaction. कोई इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हुआ और उसके अंदर थर्ड पार्टी को कुछ कॉस्ट बेयर करनी पड़ी, उसको हम negative ट्रांजैक्शन कहते हैं। यानी कॉस्ट आ रही है, फायदा नहीं हो रहा, कॉस्ट आ रही है। ठीक है, अब ये थर्ड पार्टी जो है वो कोई इंडिविजुअल हो सकता है, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, कोई प्रॉपर्टी ओनर हो सकता है, रिसोर्सेज है जो इनडायरेक्टली इफेक्ट, जिन पर इनडायरेक्टली इफेक्ट हो रहा है। अच्छा, इसको इसीलिए हम एक्सटर्नल कॉस्ट भी कहते हैं। यानी जो ये Negative Externality है इसको हम लोग एक्सटर्नल कॉस्ट भी कहते हैं, इसीलिए कि ये कॉस्ट एक इंटरनल कॉस्ट कौन सी हो गई जो बायर एंड सेलर के बीच में है, यानी ये कॉस्ट एक थर्ड आदमी पे कर रहा है जो उस ट्रांजैक्शन से मैं जोड़ा ही नहीं, उस ट्रांजैक्शन से उसका कोई मतलब ही नहीं है, लेकिन उसको कुछ कॉस्ट पे करनी पड़ रही है, उसका नुकसान हो रहा है, तो इसलिए इसको हम एक्सटर्नल कॉस्ट भी कहते हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल लीजिए, जनरली आप ज्यादातर किताबों में पढ़िए तो negative Externalities के एग्जाम्पल में पॉल्यूशन का एग्जाम्पल ही दिया जाता है, क्योंकि ये बहुत बेस्ट और बढ़िया एग्जाम्पल है। एक फर्म है जो कुछ केमिकल बना रही है और बेच रही है, प्रोड्यूस एंड सेल कर रही है। वो जब केमिकल बनाती है तो उससे उस एरिया में पॉल्यूशन होता है, वो गैस छोड़ती है जो पॉइजनस होती है। जाहिर है वो एक लिमिट तक होती है कि इतनी आप चलाइए तो ज्यादा नुकसान नहीं देगी, इससे ज्यादा होगा तो नुकसान होता है। किसी भी हाल में आप देखिए जो उस फर्म के आसपास लोग रहते हैं उनको उस गैस से नुकसान होता है। कुछ लोग बीमार भी पड़ जाते हैं, एडमिट हो जाते हैं और उनकी कॉस्ट आती है उसके ऊपर, वो लोग पे करते हैं। लेकिन ये कॉस्ट कहीं भी जो वो केमिकल बेच रहा है उसके ट्रांजैक्शन में रिफ्लेक्ट नहीं होती, यानी वो ये थर्ड पार्टी अपनी कॉस्ट बेयर कर रही है, लेकिन जो वहां पर केमिकल बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, वो ये कहीं नहीं लिखेंगे कि साहब इसमें वो भी कॉस्ट इंक्लूड है जो आसपास के लोगों को इस गैस की वजह से नुकसान हो रहा है। तो ये negative Externality हो गई। ठीक है, इसी तरीके से पॉजिटिव है। Positive Externality मैंने सिंपली बताया कि कोई भी बेनिफिट हो जो थर्ड पार्टी रिसीव करे किसी भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन के अंदर, a benefit that third party receives in an economic transaction. First party, second party, दोनों के बीच में इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हुआ, लेकिन इसका कुछ फायदा किसी तीसरी पार्टी को हो गया, एक थर्ड पार्टी जो इसमें इन्वॉल्व नहीं थी उसको उसका फायदा हो गया। वो बेसिकली कंपनसेट तक नहीं कर रहा है उसको, उससे फायदा हुआ और उसने फायदा ले लिया, लेकिन वो उससे को कंपनसेट तक नहीं कर रहा है। यानी आप इसको ये कह लीजिए कि ये कब होता है, जब कंजम्पशन और production of a good cause a benefit to the third party. कोई भी प्रोडक्शन हो रहा हो या कंजम्पशन हो रहा हो, इन दोनों में किसी थर्ड पार्टी को अगर फायदा हो रहा है, that is called a positive externality. जैसे मैं एक एग्जांपल दूं, देखिए मैंने दो बात यहां कही, कंजम्पशन हो रहा हो या प्रोडक्शन हो रहा हो, तो यानी Positive Externality भी दो तरह की हो गई। एक कहलाती है पॉजिटिव कंजम्पशन Externalities, एक कहलाती है पॉजिटिव प्रोडक्शन Externalities. अगर हम पहली वाली की बात करें कंजम्पशन की, तो आप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं और वहां से एजुकेशन हासिल करते हैं, पढ़ते हैं आप। इसका मतलब आप वहां पर एज ए कंज्यूमर गए, आपने एजुकेशन को कंज्यूम किया, यूनिवर्सिटी ने बेचा, आपने खरीदा, आपने कंज्यूम कर लिया उसको, ठीक है, ट्रांजैक्शन हो गया। लेकिन जब आपने ये एजुकेशन ले ली तो आप उसके बाद हो सकता है किसी गरीब बच्चों को फ्री में पढ़ा दें, बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, हजारों लोग हैं जो इसी तरीके से पढ़ा देते हैं। आपने ट्यूशन दे दी उसे या कह दिया कि कभी कोई प्रॉब्लम हो तो मेरे पास आना, एक बार आपने एक भी चीज बता दी तो आपने उसका फायदा तो किया ना।
तो यानी ट्रांजैक्शन कहीं और हुआ, यूनिवर्सिटी और आपके बीच में हुआ, लेकिन उसका फायदा किसी थर्ड पार्टी को हो रहा है जो बेसिकली उस ट्रांजैक्शन में एसोसिएटेड नहीं थी किसी भी तरह से। तो ये Positive Externality होती है और इस, अ, Externalities को हम कहते हैं, अ, पॉजिटिव कंजम्पशन Externalities. ठीक है, दूसरी बात, अब, अ, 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 प्रोडक्शन, अ, अ, Positive Externality की बात करते हैं हम कि अगर एक आदमी ने सपोज कर लीजिए एक बाग लगाया हुआ है ऑरेंजेस का, ठीक है, वो ऑरेंज प्रोड्यूस कर रहा है और बेच रहा है, यानी उसने प्रोड्यूस किए, कस्टमर को बेच दिए, ट्रांजैक्शन ये है, फर्स्ट एंड सेकंड पार्टी यहां आ गई। ठीक है, अब ये मान के चलिए कि उसके बराबर ही में कोई बी कीपर है। बी कीपर कहते हैं बेसिकली वो लोग जो नेक्टर, शहद वगैरह का जो होता है, हनी जो प्रोड्यूस करते हैं, तो वो जो मक्खियां होती हैं, शहद की मक्खी जिसको कहलाते हैं हनी बी, वो पालते हैं, वो एक जगह रखते हैं उनके बॉक्सेस को खुले में ले जाकर, वहां से मक्खियां उड़ती हैं, कहीं से जाकर नेक्टर लेती हैं और वापस छत्ते में आ जाती हैं। एग्जाम्पल है सिर्फ एक। तो अब मान लीजिए कि बराबर में कोई एक बी कीपर है, उस बी कीपर ने अपने बॉक्सेस वहां रख दिए हैं, वो मक्खियां उड़ती हैं जाके उसके, आ, ऑरेंज के आ, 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 उसमें गार्डन में जाती हैं, वहां से नेक्टर लेकर वापस आ जाती हैं। अब क्या आपने कभी सोचा कि वो जो ऑरेंज, आ, उगाने वाला है वो उस आदमी से कहेगा भाई पैसे दो, किराया दो मुझे, क्योंकि तुम्हारी मक्खियां आके मेरे यहां से नेक्टर ले जाती हैं? मुमकिन नहीं है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक जगह प्रोडक्शन हो रहा है और सेल हो रहा है, लेकिन उसका फायदा एक थर्ड पार्टी को हो रहा है, and that is called a positive production externality. ठीक है, इसी तरीके से Externalities, Positive Externality और हो सकती हैं। आ, आप मान लीजिए आप आ, ने सोचा कि मैं स्कूल, कॉलेज या अपने ऑफिस वॉक करके जाऊंगा, एक दो किलोमीटर है, तो मैं अब कार या स्कूटर या मोटरसाइकिल नहीं चलाऊंगा, तो उससे क्या होगा, एनर्जी बचेगी, ऑयल बचेगा और आ, क्या कहते हैं, रोड पर कंजेशन कम होगा। बेसिकली ये ट्रांजैक्शन तो आपके अपने बीच में हो रहा है, आपके और एनर्जी और उसके बीच में फायदा किसको हो रहा है, पब्लिक को, कंजेशन कम हो रहा है। उस जो जो रिसोर्सेज बच रही हैं वो रिसोर्सेज कहीं और यूज हो रही हैं पॉजिटिव जगह पर। ठीक है, तो नेटवर्क Externalities के, Positive Externality के ऐसी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। लेकिन फिर हम अब शुरू जहां से हुआ था वहीं से बात आ जाती है कि Externalities पॉजिटिव हो या negative हो, लेकिन ये हमारी मार्केट के अंदर एक सोशल इनएफिशिएंसीज लेकर आती है। ज़ाहिर है तभी तो ये एक रीजन है Market Failure का। Market Failure का रीजन इसीलिए है क्योंकि ये एक इनएफिशिएंसी लाती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो डिमांड एंड सप्लाई है, यानी quantity demanded, aggregate quantity demanded डिसइक्विलिब्रियम हो जाती है सप्लाई से, और जब ये पोजीशन आ जाती है तो इसका मतलब मार्केट के अंदर फेलियर है। और ये Externalities कोई सी भी हो, ये इस डिसइक्विलिब्रियम को लेकर आती है। और मैं एक बात बताऊं, कुछ इकोनॉमिस्ट का ये कहना है और ये आ, कई जगह प्रूव हुआ कि अगर आप चाहें कि साहब इस कॉस्ट एंड बेनिफिट को हम किसी तरह से बाई या सेल कर सकें, यानी इसको हम किसी तरीके से हटा सकें, तो ये प्रोसेस या तो इम्पॉसिबल है या इतना कॉस्टली है कि वो अंडरटेक नहीं किया जा सकता, तो Market Failure आते रहेंगे। लेकिन जैसे मैंने पहली वाली वीडियो में बताया था कि सारे Market Failure का मतलब आ, सारे Market Failure का मतलब ये नहीं होता कि मार्केट फेल हो गई है। वहां गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसीज होती हैं जो इसको डेविएट करती हैं और फिर वापस आ जाता है। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है ये Externalities छोटी वीडियो है, लेकिन मुझे उम्मीद है ये सब समझ में आई होगी। सिर्फ मुझे एक आइडिया देना था कि कंसेप्ट है क्या आखिर, तो आप मुझे उम्मीद है समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.